हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस यूरो 2024 के एक बहुत बड़े क्वार्टर फाइनल मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा स्पेन वर्सेस जर्मनी के बीच। तो गाइस, स्पेन और जर्मनी दोनों अभी तक के इस टूर्नामेंट की बेस्ट टीम्स रही हैं और दोनों को ही टूर्नामेंट स्टार्ट होने से पहले भी टॉप कंटेंडर माना जा रहा था, बट अनफॉर्चुनेटली आज इन दोनों में कोई एक टीम जो है टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। अब मैं एक बार आपको दोनों के अभी तक के जो स्टार्टिंग चार मैचेस खेले हैं, तीन ग्रुप स्टेज मैच, एक राउंड ऑफ सिक्सटीन मैच, उसका रिजल्ट दिखाता हूं। तो सबसे पहले आप देखिए स्पेन का। स्पेन ने जो ग्रुप स्टेज के तीन मैचेस खेले थे उसमें पहले मैच में थ्री नील से क्रोएशिया को हराया, सेकंड में वन नील से इटली को हराया, थर्ड में उन्होंने वन नील से अल्बेनिया को हराया। फिर राउंड ऑफ सिक्सटीन में उन्होंने जॉर्जिया को फेस किया, जहां पे उन्होंने कंफर्टेबली फोर वन से जॉर्जिया को भी हरा दिया। तो आप देखेंगे जो स्पेन ने अभी तक टूर्नामेंट में चार मैचेस खेले हैं, चारों में उनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। चार में से इनफैक्ट तीन मैचेस में उन्होंने क्लीन शीट भी रखी है। तो स्पेन इंप्रेसिव परफॉर्मेंस करके अभी तक यहाँ पहुंची है। वहीं जर्मनी का देख लेते हैं परफॉर्मेंस। तो जो जर्मनी ने ग्रुप स्टेज के तीन मैचेस खेले, पहले मैच में उन्होंने फाइव वन से स्कॉटलैंड को हराया था बुरी तरह से, सेकंड मैच में उन्होंने टू नील से हंगरी को हराया, थर्ड मैच उन्होंने एक अच्छी स्विट्जरलैंड टीम के अगेंस्ट वन वन का ड्रॉ खेला था। उसके बाद राउंड ऑफ सिक्सटीन में उन्होंने एक और डिसेंट टीम डेनमार्क को फेस किया और जहां पे उन्होंने टू नील से डेनमार्क को भी हरा दिया। तो सिमिलर टू स्पेन, जर्मनी का भी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव रहा है। तो देखा जाए तो टॉप क्लास टीम्स के बीच ये मैच होने वाला है। यहाँ पे विनर प्रेडिक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा टफ है। दोनों टीम्स यहाँ पे एक दूसरे को हराने में केपेबल है। बट गाइस, स्लाइट यहाँ पे जो होम एडवांटेज होगा वो जर्मनी के फेवर में होगा, बिकॉज आप जानते हैं यूरोस जर्मनी में ही हो रहा है। तो मे बी मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट हो सकती है जर्मनी, बट अभी के लिए Fantasy वाइज मैं एक बैलेंस टीम ही बनाने वाला हूँ। मैं यहाँ पे किसी को क्लियर कट फेवरेट नहीं कह रहा। दोनों के पास कुछ टॉप क्वालिटी प्लेयर हैं, Fantasy वाइज भी इस वजह से मैं एक बैलेंस टीम ही बनाऊंगा स्मॉल लीग में। बट अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, कुछ आप लो स्कोरिंग जीरो जीरो वन वन टाइप की टीम्स में जाना, कुछ जर्मनी फेवर कुछ स्पेन फेवर, आप इस मैच में जीएल में अच्छा वर्क कर सकते हैं। आई डोंट थिंक कि स्मॉल लीग के लिए उतना ज़्यादा अच्छा मैच भी है, बिकॉज यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होंगे, तो कुछ ना कुछ प्लेयर्स को तो हमें सेक्रीफाइस करना होगा। बट अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में एक बैलेंस टीम ही बनाने वाला हूँ। अब गाइस, सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले हम स्टार्ट करेंगे जर्मनी से। तो यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है, मैं एक बैलेंस टीम बना रहा हूँ। अगर मैं छह प्लेयर जर्मनी के लूंगा, मैं पांच स्पेन के भी लूंगा, वाइस वर्सा अगर मैं छह प्लेयर स्पेन के लूंगा, मैं पांच जर्मनी के भी लूंगा, जिससे एक बैलेंस बन जाए।
तो फिलहाल जर्मनी की प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। मैनुअल नॉयर होने वाले इनके गोलकीपर। वैसे इस मैच में गोलकीपिंग कॉल प्रॉपर 50-50 होने वाला है, दोनों ही जगह से ऑन टारगेट्स आएंगे, दोनों गोलकीपर ज़्यादा सेव्स कर सकते हैं। फिर भी मुझे ऐसा लगता है थोड़ा ज़्यादा सेव मैनुअल नॉयर कर सकते हैं, क्योंकि स्पेन मेरे अकॉर्डिंग स्लाइटली ज़्यादा पोजीशन रखेगी, जर्मनी काउंटर में खेल सकती है। तो ऐसे में स्पेन अगर पोजीशन रखेगी वो ज़्यादा ऑन टारगेट मार सकती है, खासतौर पे फाबियन रुइज, यमाल, ये लोग बहुत ऑन टारगेट लेते हैं। इस वजह से अभी मेरे गोलकीपर नॉयर है, बट अगर आप स्पेन के जो गोलकीपर है उनाई सीमन उनको लेते हैं तब भी कोई इशू नहीं है, लेकिन मैं अभी के लिए गोलकीपर मैनुअल नॉयर को ही पिक करके चल रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, किमिक, रूडिगर, टा और रोम। अब गाइस क्लीन शीट आते हुए इस मैच में मुझे दिखाई नहीं दे रही है किसी भी टीम की। मुझे लग रहा है वन वन टू टू या इधर साइड टू वन टाइप की ऐसी स्कोर लाइन हो सकती है। तो मैं बहुत ज़्यादा डिफेंडर नहीं ले आऊँगा। मैं टोटल अभी के लिए तीन डिफेंडर ले आ रहा हूँ, जिसमें मैं दो जर्मनी और एक स्पेन से ले आ रहा हूँ, लेकिन आप सिर्फ एक जर्मनी ले आके दो स्पेन के डिफेंडर भी ले आ सकते हो। बट अभी जो मैं यहाँ से जर्मनी से दो डिफेंडर पिक कर रहा हूँ उसमें मेरी टॉप टू चॉइस है किमिक एंड रोम। किमिक मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक है, अटैकिंग वाइज भी इंप्रेसिव है, डिफेंसिव भी कर लेते हैं, तो मैं किमिक को तो श्योरली लूंगा। डेविड रोम अटैकिंग वाइज बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, बहुत ज़्यादा चांसेस क्रिएट करते हैं और एडवांस रोल में आते हैं। दूसरा मुझे ऐसा लगता है इस मैच में इनके डिफेंसिव पॉइंट भी आ सकते हैं, उसका रीजन क्या है, ये लेफ्ट बैक है और इनके वाले फ्लैंक में खेलते हैं यमाल, जो बहुत पेसी है, ट्रिकी ट्रिकी टर्न्स वगैरह करते हैं। इस वजह से I think रोम के डिफेंसिव पॉइंट भी आ सकते हैं। तो अभी के लिए मैं किमिक और रोम ले रहा हूँ। अगर आपको रोम पे ट्रस्ट नहीं है आप रूडिगर भी ले सकते हैं, वो भी एक तो फुल नाइन्टी खेलते हैं, पासेस वाइज अच्छे और हेडर में अच्छे हैं, डिफेंसिव वाइज भी ओके ओके है। बट अभी के लिए मैं किमिक और रोम ले रहा हूँ, फिलहाल मैं टा और रूडिगर को इग्नोर कर रहा हूँ। आप सिर्फ एक ही डिफेंडर लेना है तब आप रोम, रूडिगर, टा तीनों को इग्नोर कर सकते हो, बट अभी मैं दो ले जा रहा हूँ, Kimmich and Raum. Andrich defensive midfield में खेलेंगे, प्लेयर अच्छा है, बिना गोल असिस्ट के डिसेंट पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन मिडफील्ड में बहुत सारे ऑप्शंस है, तो मैं अभी के लिए एंड्रिच को एडजस्ट नहीं कर पाया। आप जीएल में इनको चाहे तो लो स्कोरिंग मैचेस वाली टीम में ट्राई कर सकते हो, बट अभी मैं स्मॉल लीग में इग्नोर कर रहा हूँ। टॉनी क्रूज मस्ट पिक है, बताने की जरूरत नहीं है, Fantasy एसेट है, बिना गोल असिस्ट के 35-40 पॉइंट हर मैच में इनके गारंटीड आते आते हैं, पासेस करते हैं, डिफेंसिव वर्क करते हैं, यहाँ तो ये कॉर्नर किक, फ्री किक वगैरह भी ले रहे हैं, तो मैं टॉनी क्रूज को गारंटीड लूंगा। बाकी इस मैच में मैं अभी के लिए गुंडोगन को इग्नोर कर रहा हूँ, ऑल दो गुंडोगन डिसेंट प्लेयर हैं, लेकिन जिस मैच में बॉल होती है उस मैच में थ्राइव करते हैं, विदाउट द बॉल मुझे नहीं लगता है बहुत ज़्यादा अच्छा कर पाते हैं। और यहाँ पे मिडफील्ड में और भी बेटर ऑप्शन थे। दूसरा कभी कभी ये जल्दी सब्स्टिट्यूट भी हो जा रहे हैं और ये टूर्नामेंट में एक आध मैच हटा दे तो उसके अलावा बहुत ज़्यादा खास भी मुझे परफॉर्मेंस नहीं लगा, बट स्टिल टॉप प्लेयर है, आप चाहे तो कंसीडर कर सकते हो मिडफील्ड में, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पे गुंडोगन को पिक नहीं कर रहा। मुसियाला मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट प्लेयर है जर्मनी के इस टूर्नामेंट के, रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, क्या बेहतरीन गोल मारा था लास्ट मैच में भी, मस्ट पिक रहेंगे और इस मैच में जो है कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन होने वाले हैं। बाकी मैं काय हावर्ट्स को भी श्योरली पिक करूंगा, ऑल्दो अभी तक ओपन प्ले से गोल नहीं आया, लेकिन जो दो गोल मारे दोनों पेनल्टी में आए, इससे तो ये कंफर्म हो गया हावर्ट्स इनके मेन चॉइस पेनल्टी टेकर हैं, तो वैसे ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और दूसरा अटैकिंग पोजीशंस वगैरह में भी आते हैं, ओपन प्ले से भी गोल करने में केपेबल है, ऑन टारगेट्स भी लेते हैं, तो मैं काय हावर्ट्स को भी लेके गया हूँ। अब एक और प्लेयर है लिरॉय साने, ऑल्दो मैं इनको भी एडजस्ट नहीं कर पाया, मिडफील्ड में बहुत सारे प्लेयर्स थे और बिना गोल असिस्ट के शायद बहुत ज़्यादा पॉइंट ना दे, लेकिन आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना कुछ टीम्स में, क्योंकि जब जर्मनी काउंटर अटैक करेगी उसमें इनकी पेस जो है काफ़ी लीथल हो सकती है, उस केस में अच्छा कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में साने को इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये जर्मनी की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किए, मैं गोलकीपर ले गया नॉयर, इसके अलावा मैं दो डिफेंडर ले गया किमिक और रोम, मिडफील्ड में मैं क्रूस, मुसियाला और अटैकिंग सेक्शन में मैं काय हावर्ट्स को पिक करके गया हूँ। पेनल्टी अब श्योर हो गया कि काय हावर्ट्स ही ले रहे हैं और बैकअप पेनल्टी टेकर गुंडगोन है। बाकी ये अभी तक के जर्मनी के इस यूरो के स्टेट हैं, आप ये स्टेट देख सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं अपोनेंट स्पेन की, तो उनाई सिमोन होने वाले इनके गोलकीपर। अभी जैसा मैंने कहा था स्टार्टिंग में कि गोलकीपर मैं अपोनेंट नॉयर ले रहा हूँ जर्मनी का, लेकिन अगर आप सिमोन लेते हैं तो भी कोई इशू नहीं है, प्रॉपर लक वाइज होगा, बट स्लाइटली मुझे नॉयर के ज़्यादा गोलकीपिंग सेव्स के चांस लग रहे हैं, तो मेरे गोलकीपर नॉयर है। अभी के लिए मैं सिमोन को इग्नोर कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, करवाहाल, ली नॉर्मन, लपोर्ट और कुकुरेया। फिलहाल दो डिफेंडर मैं जर्मनी से ले गया, एक मैं स्पेन का भी ले आऊंगा और वो मस्ट पिक जो डिफेंडर है इनके वो है मेरे according right back Carvajal. Attacking wise beast है, बहुत अटैक करते हैं और डिफेंसिव भी करते हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर है, बड़े मैच का एक्सपीरियंस है, तो मैं करवाहाल ले गया। अगर आप वहां से रोम नहीं ले रहे हैं देन आप यहाँ से स्पेन का सेकंड डिफेंडर भी ले सकते हैं। उस केस में आप कुकुरेया के साथ जा सकते हैं। कुकुरेया का भी टूर्नामेंट बहुत अच्छा जा रहा है, अटैकिंग वाइज ये बहुत अच्छे करते हैं और डिफेंसिव भी कर लेते हैं। तो अगर आपको वहां से रोम नहीं लेना है देन आप यहाँ से कुकुरेया ले सकते हो, बट अभी के लिए मैं सिर्फ एक ही डिफेंडर ले रहा हूँ स्पेन का, दो मैं जर्मनी से ले गया, तो मैं यहाँ से ली नॉर्मन, लपोर्ट और कुकुरेया तीनों को इग्नोर कर रहा हूँ, मैं सिर्फ करवाहाल को ही लेके गया हूँ। पेड्री मैं अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ, प्लेयर अच्छे हैं, अटैकिंग पोजीशंस में जा रहे हैं, लेकिन अगर आप देखिए इनके मिनट्स किसी भी मैच में श्योर नहीं है, किसी मैच में 60 मिनट में सब हो रहे, इनफैक्ट लास्ट मैच में तो 50 मिनट के आसपास ही सब हो गए थे, तो मिनट्स बिल्कुल श्योर नहीं है, तो अभी के लिए मैं पेड्री को इग्नोर कर रहा हूँ। बाकी मैं रॉड्री लूंगा, रॉड्री एक ऐसे प्लेयर है बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे पॉइंट देते हैं, मिडफील्ड से गोल करने में भी केपेबल है, लास्ट मैच में मारा, और जो वर्ल्ड कप से सॉरी ये यूरो से ठीक पहले फ्रेंडलीज वगैरह हुए थे मैचेस, उनमें ये इनकी पेनल्टी भी ले रहे थे, तो हम ये मान सकते हैं कि मुराता के ऊपर रॉड्री पेनल्टी टेकर है इनके मेन चॉइस, इस वजह से रॉड्री मेरे अकॉर्डिंग 100% या मस्ट पिक प्लेयर रहने वाला है।
फेबियन रुइज अभी तक के इनके one of the best player हैं पुणे टूर्नामेंट के, दो गोल और दो असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा एडवांस एरियाज में जा रहे हैं, बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे पॉइंट दे रहे हैं। इनफैक्ट एडवांस एरिया में जाके काफ़ी ऑन टारगेट्स भी ले रहे हैं। तो जिस तरह की फॉर्म में फेबियन रुइज मस्ट पिक रहेंगे और आप ये इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन बन जाएंगे। तो मैं फेबियन रुइज को एज अ प्लेयर तो लूंगा, ऐसा भी हो सकता है मैं लास्ट में इनको सी वी सी भी कर दूं, बट अभी के लिए मैं यहाँ पे रॉड्री के alongside as a player Fabian Ruiz को भी लेके गया हूँ। बाकी गाइस यमाल भी अभी तक के one of the best player हैं स्पेन के, बहुत पेसी, बहुत स्किलफुल प्लेयर हैं, फ्रीक्वेंट ऑन टारगेट लेते हैं, गोल्स करने में केपेबल है, बहुत चांसेस बनाते हैं। तो यमाल जिस तरह का परफॉर्म कर रहे हैं मस्ट पिक रहेंगे और आई थिंक ये अलॉन्ग साइड फेबियन रुइज और वहां से मुसियाला, ये जो तीन प्लेयर है मुझे इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन लग रहे हैं। तो मैं फेबियन रुइज के अलॉन्ग साइड यमाल, रमीन यमाल को भी पिक करके गया हूँ। मुराता ने अभी तक इस टूर्नामेंट में बिल्कुल भी परफॉर्मेंस अच्छा नहीं किया। एक वो जो पहला वाला मैच था उसमें गोल आया था, उसके बाद से फ्लॉप ही रहे, जल्दी सब भी हो जा रहे, तो मैं मुराता को इग्नोर कर रहा हूँ। अभी मैं निको विलियम्स को लूंगा। मैं आपको पिछले दो तीन मैचेस से बताते आ रहा हूँ, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं, कि निको विलियम्स ये प्लेयर बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहा है और वो दिन दूर नहीं इनका गोल असिस्ट दोनों आएगा। और ऐसा हुआ लास्ट मैच में इन्होंने गोल भी किया, असिस्ट भी किया। तो बहुत पेसी, बहुत ट्रिकी, बहुत स्किलफुल प्लेयर है निको विलियम्स, जिस तरह का परफॉर्म कर रहे हैं मैं श्योरली इनको पिक करूंगा। और अगर आप स्पेन को बैक करते हैं तो आप आउटसाइड चांस इन्हें दे सकते हैं सीवीसी का, बट अभी के लिए मैं as a player Nico Williams को लेके गया हूँ, लेकिन मैं मुराता को इग्नोर कर रहा हूँ बिकॉज उन्होंने कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं किया। मे भी अभी भी किसी को लगता है कि मुराता गोल असिस्ट कर सकते हैं और निको फ्लॉप होंगे, तो आप मुराता पिक करके निको विलियम्स ड्रॉप कर सकते हो, बट अभी मैं निको विलियम्स पिक कर रहा हूँ, मैं फिलहाल मुराता को ड्रॉप कर रहा हूँ। तो ये स्पेन की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किए, मैं इनके डिफेंडर ले गया करवाहाल, इसके अलावा मैं रॉड्री, फाबियन रुइज, लमीन यमाल और निको विलियम्स को पिक करके गया हूँ। बाकी जो पेनल्टी है मोस्ट प्रॉब्ली रॉड्री लेंगे, बैकअप में मोराता है। और ये अभी तक के इनके इस टूर्नामेंट, इस यूरोस के स्टेट हैं, आप ये स्टेट देख सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं इस मैच की मेरी prediction में। तो मैं अभी के लिए वैसे एक वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ये किसी भी साइड मैच जा सकता है, टू वन इधर साइड हो सकता है, तो वे यहाँ पे prediction करना बहुत मुश्किल है। तो अभी मैं एक सेफ वन वन ड्रॉ के साथ ही जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने मैनुअल नॉयल लिए, दो मैं अभी के लिए जर्मनी के डिफेंडर ले गया हूँ किमिक और रोम, एक मैं डिफेंडर स्पेन से ले गया हूँ करवाहाल। मिडफील्ड में मैंने क्रूस और मुसियाला लिए जर्मनी से, वहां से मैंने लिए स्पेन से फाबियन रुइज, रॉड्री और यमाल। फॉरवर्ड में मैंने पिक किया काय हावर्ट्स और वहां से मैंने पिक किया है निको विलियम्स को। अब गाइज आप चेंजेस इस टीम में बहुत सारे कर सकते हैं। पहला चेंज आप डिफेंस में कर सकते हैं, आप रोम वाले प्लेस में चाहे तो कुकुरेया ले सकते हो, ये एक प्रॉपर फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, या आपको कुकुरेया पे भी ट्रस्ट नहीं है आप रूडिगर या लपोर्ट में किसी को ले सकते हो। बट अभी के लिए जो मैं पहला चेंज अगर आप जो कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग वो हो सकता है रोम के प्लेस में कुकुरेया का। दूसरा, आप चाहे तो गोलकीपर चेंज कर सकते हो, अगर आपको लगता है नॉयर से ज़्यादा बेटर सेव करेंगे सिमोन तो आप गोलकीपर चेंज कर सकते हो। तीसरा चेंज यहाँ पे फॉरवर्ड सेक्शन में हो सकता है, अगर आपको लगता है मुराता का गोल असिस्ट आएगा तो आप निको विलियम्स अगर आपको लग रहा फ्लॉप होंगे इनको हटा के मुराता के साथ जा सकते हो। बाकी और मैं बहुत ज़्यादा चेंजेस एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ इस टीम में। और यह है कि अगर किसी को गुंडगॉन पे ट्रस्ट है, अभी भी लेना है आपको गुंडगॉन, तो आप एक रिस्क ले सकते हो टॉनी क्रूज हटा के गुंडगॉन लेने का। बट टॉनी क्रूज बहुत रिलायबल है, बिना गोल असिस्ट के पैंतीस चालीस पॉइंट दे देते हैं, और गुंडगॉन अगर गोल असिस्ट नहीं करेंगे बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, इस वजह से भी मैं उनको इग्नोर ही कर रहा हूँ, मैं क्रूज के साथ ही जा रहा हूँ। कैप्टनसी मैंने मुसियाला को दी है, VC Fabian Ruiz top class option है जिस तरह की फॉर्म में है, बाकी यमाल भी एक टॉप क्लास ऑप्शन है। अभी के लिए मैं इन तीनों में ही अपना सीवीसी करूंगा, मेरे कैप्टन मुसियाला है और वीसी मैं इन दोनों में करूंगा। लेकिन अगर आपको मुसियाला पे ट्रस्ट नहीं है, आप यमाल या फेबियन रुइज में किसी को अपना कैप्टन करके बाकी दोनों में वीसी कर सकते हो। बट अभी के लिए मेरे कैप्टन मुसियाला है और मोस्ट प्रॉब्ली मैं रुइज या यमाल में ही अपना वीसी करने वाला हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर।